Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्टिक चिकन की रेसिपी। तो उसके लिए हमने ले लिया है हाफ़ के जी बोनलेस चिकन। ये मैंने थाई के पार्ट में से ले लिया है, चिकन थाई पार्ट। ये स्टिक चिकन के लिए काफ़ी टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप कोशिश कीजिए कि आप थाई का पार्ट लेना है आपको। इसे मैंने स्क्वायर चंक्स में कट कर लिया है। ये मैंने half green capsicum, one small tomato, tomato के मैंने सीड्स निकाल लिए हैं। सीड्स निकाल के आपको ऐसे स्क्वायर या ट्रायंगल में कट करना है। ये वन स्मॉल ऑनियन पेटल्स, ये three teaspoon red chilli powder, one teaspoon हल्दी powder, three teaspoon salt. Salt आप अपने हिसाब से लीजिए। ये ब्लैक पेपर है टू टीस्पून, ये कसूरी मेथी है टू टीस्पून और एक गरम मसाला powder two to three teaspoon. ये half cup curd, three teaspoon ginger garlic paste, half cup fresh cream. ये मैंने कॉर्नफ्लावर ले लिया है थ्री टीस्पून और ये साते स्टिक्स हैं, ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चिकन मैरिनेट करेंगे। उसमें हम डालेंगे कैप्सिकम, टोमेटोज़ और ऑनियन। साथ में हम इसे मैरिनेट कर देंगे। सबसे पहले इसमें जाएगा ये सारे सूखे मसाले, सॉल्ट, हल्दी powder, black pepper powder, red chilli powder, कसूरी मेथी और गरम मसाला पाउडर। फिर इसमें जाएगा half cup curd, ginger garlic paste, fresh cream, cornflour. ये सब मसाले डाल के हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेश क्रीम से अपना चिकन काफ़ी जूसी होगा, एकदम टेंडर हो जाएगा। तो आप फ्रेश क्रीम ज़रूर डालिएगा इसमें। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसे मिक्स करके रेफ्रिजरेटर में रख सकते हो दो से तीन घंटे के लिए। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है, बस मसाले इसके रेडी होने चाहिए।
इसमें कैप्सिकम, टोमेटो, ऑनियन में भी मसाला अच्छे से लग चुका है। अब हम इसे रख देंगे। ये देखिए, डेढ़ घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल दिया है। तो इसका लुक ऐसा आ रहा है। अब हम इसे स्टिक्स में डालेंगे। आप इसमें टमाटो डालिए, आप कैप्सिकम, ऑनियन जो आप डालना चाहें फर्स्ट आप वो डाल सकते हो। मैं दो दो पीस चिकन के डाल रही हूँ बीच में, फिर कैप्सिकम, फिर दो पीस चिकन के, फिर ऑनियन। ऐसी आपको ये सब रिपीट करना है। आप चाहे तो और रेड ग्रीन बेल पेपर भी यूज़ कर सकते हो, मशरूम यूज़ कर सकते हो, बेबी कॉर्न यूज़ कर सकते हो। ये देखिए, सबसे लास्ट में मैंने ऑनियन ले डाल दिया है। ये हमारा फर्स्ट स्टिक रेडी है। दूसरे स्टिक में भी हम ऐसे ही करेंगे। आपको बीच में दो या तीन पीसेस चिकन के डालिए, जैसा आपको ठीक लगे। तो देखिए, हमारा ये चिकन स्टिक्स में डाल के रेडी है, सब रेडी है।
कितना कलरफुल लग रहा है ये।
अब हम इसे फ्राई करने की तैयारी करते हैं। पैन ले लेंगे हम। तेल गरम हो चुका है। तेल में हम एक एक करके स्टिक डालेंगे। आपको थोड़ा बड़ा पैन लेना है, अगर बड़ा पैन नहीं है तो आप स्टिक पीछे से कट कर सकते हो थोड़ा सा। ये हम इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे पूरे साइड्स। ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है और अंदर से भी अच्छा कुक हो जाता है। आपको ईच साइड तीन से चार मिनट आपको कुक करना है। आप इसे बीच बीच में पलट के देख सकते हो। ये देखिए, अच्छे से कुक हो रहा है सब साइड से। ये देखिए, आप अल्टी पल्टी करके देखिए, इसमें कितना अच्छा कलर आ चुका है। ये देखिए, अपना स्टिक चिकन बन के रेडी है। ये सब साइड से कुक हो चुका है अच्छे से। वेजिटेबल्स, चिकन बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैं इसे डिश आउट करके आपको बताती हूँ। तो चलिए देखिए, स्टिक चिकन बन के रेडी हो चुका है। आप इसे green chutney, tomato ketchup, barbecue sauce, आप ऊपर से चीज़ भी ग्रेट कर सकते हो इसमें।
तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो आप like, share, comment and subscribe ज़रूर कीजिए। Thank you friends for watching my channel.